Hyderabadi style chicken curry, वो भी टेंगड़ी का ग्रेवी देखिए एकदम लाजवाब, आप देखते ही मुंह से आपका पानी आ जाएगा। ये देखिए एकदम ज़बरदस्त ग्रेवी, एकदम न्यू रेसिपी हैदराबाद स्टाइल में, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी।
नमस्कार दोस्तों, Cooking with NAYAK channel में आप सभी को स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए।
आपको एक कढ़ाई लेना है। कढ़ाई में ऑयल का जो क्वांटिटी है आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, क्योंकि नॉनवेज जो बनता ना उसमें थोड़ा ज़्यादा ऑयल यूज़ होता है। इसके लिए देखिए इधर हम ऑयल डाल दिया हूँ। इधर देखिए कैप्सिकम थ्री टाइप का लिया हूँ, रेड, येलो एंड ग्रीन। और देखिए कितना मोटा मोटा कट किया हूँ और थोड़ा सा ऑनियन है। आप चाहे तो रेड येलो डाल सकते हैं तो डालिए, नहीं तो नहीं डालिए, नहीं तो ग्रीन कैप्सिकम और ऑनियन से भी आप इसको बना सकते हैं। कलरफुल थोड़ा कैप्सिकम डालेंगे ना, देखने के लिए अच्छा लगेगा। और इधर थोड़ा क्या करना है आपका, थोड़ा सा आपको हल्दी पाउडर ऐड करना है और थोड़ा सा चिली पाउडर। इसके लिए हम इधर ऐड कर रहा हूँ कि थोड़ा सा जो वेजिटेबल्स का कलर हो थोड़ा सा चेंज हो जाए, इसके लिए आपको थोड़ा सा चिली पाउडर और हल्दी पाउडर ऐड करना है। जैसे ही थोड़ा सा इसको टॉस हो जाए इसको निकाल लेना है। आपको ज़्यादा इसको सॉफ्ट नहीं करना है, इसको ध्यान रखना है, क्योंकि जब ग्रेवी पकाएगा ना फिर इसमें अब इसको दोबारा इसको पकाना है। इसके लिए आपको इसको डबल बार इसको पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना, आपको निकाल लेना है। ये देखिए वेजिटेबल्स का कलर बहुत ही बढ़िया है। अब वही सेम ऑयल में chicken का जो टेंगड़ी देखिए, पीसेस देखिए, एक पीसेस कम से कम हंड्रेड ग्राम का ऊपर है। बहुत ही बढ़िया से इसको वॉश कर लेना है आपको। उसका बाद क्या करना है ना, उसमें आपको डालना है ऑयल में, ठीक है। ऑयल में डालने का बाद उसका ऊपर में क्या करना है, आपको वन टेबल स्पून सॉल्ट डालना है और अच्छा तरीका से इसको थोड़ा सा इसको क्या करना है ना, टॉस कर लेंगे, क्योंकि जो थोड़ा टॉस कर लेंगे ना क्या होगा तो chicken का जो पीसेस है ना वो खुलेगा नहीं और आपका थोड़ा सा अच्छा रहेगा। इसके लिए क्या करना है आपको, थोड़ा हाई फ्लेम गैस में इसको इस तरह से हल्का सा टॉस करके निकाल लेंगे, ठीक है। अभी देखिए chicken का जो टेंगड़ी है मेरा, इधर देखिए थोड़ा सा हाफ हाफ नहीं, ये कम से कम ट्वेंटी परसेंट देखिए ये थोड़ा सा पक चुका है। कलर भी देखिए टेंगड़ी का पूरा चेंज हो गया है। अब इसको क्या करेंगे ना, एक प्लेट में आपको निकाल लेना, ठीक है। chicken टेंगड़ी हैदराबादी स्टाइल बहुत ही स्पेशल करी है। ये करी ग्रेवी जो है ना बहुत बढ़िया बनता है और इसका टेस्ट लाजवाब बनेगा, ये गारंटी देता हूँ हम। आप एक बार इस तरह से ये रेसिपी ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया लगेगा, ठीक है। अब वही सेम ऑयल में क्या करना है आपको, इसका मसाला बनाना है। मसाला जो है बहुत ही अलग तरीका का मसाला बनाएंगे। इसका ग्रेवी का ग्रेवी जो बनेगा ना पूरा एकदम स्मूथ बनेगा और खाने के लिए एकदम ज़बरदस्त लगेगा।
अब इसमें क्या हुआ, छिला हुआ आपको लहसुन डालना है और थोड़ा सा अदरक डालना है। लहसुन का क्वांटिटी आपको ज़्यादा रखना है और आपका अदरक का जो क्वांटिटी आपको कम लेना है, वही ऑयल में आपका सेम ऑयल में इसको टॉस कर लेंगे, ठीक है। अब इधर देखिए प्याज, देखिए तीन पीस प्याज जो है थोड़ा मोटा मोटा हम कट कर लिया हूँ, इसको भी ऐड करेंगे और थोड़ा सा ग्रीन चिली, ग्रीन चिली डाल के इसको क्या करेंगे, अच्छा तरीका से इसको थोड़ा पका लेंगे, ठीक है। अब इसमें कम से कम तीन टमाटर इधर यूज़ किया हूँ, तीन टमाटर की आपको काट लेना है थोड़ा मोटा मोटा साइज में, इसमें डाल देंगे, ठीक है। प्याज देखिए मेरा जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है, थोड़ा अच्छा से फ्राई भी हो चुका है, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे ना, टमाटर को इस तरह से छोटा छोटा पीसेस में कटिए, स्लाइस में कट कीजिए, वैसे कट के आपको डाल देना, ठीक है। ऊपर से थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे। chicken जब आप डाले उधर भी आप सॉल्ट यूज़ किए हैं, अब इसमें भी हम सॉल्ट यूज़ किया हूँ, ठीक है। दोनों तरफ सॉल्ट है, जब ग्रेवी बनाएंगे आप थोड़ा सा चेक कर ले, क्योंकि सॉल्ट आपका ज़्यादा हो जाएगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। इधर जो मसाला देखिए सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें क्या करना है ना, थोड़ा सा मसाला इधर ऐड करेंगे, स्पाइसेस जो है थोड़ा ऐड करेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और टू टेबल स्पून आपको क्या करेगा ना, काश्मीरी चिली पाउडर ऐड करेंगे। ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं है क्योंकि ग्रीन चिली भी हम ऐड किया हूँ। और इसमें से थोड़ा सा वन टेबल स्पून करीब धनिया पाउडर भी इसमें ऐड कर दूंगा और इसको अच्छा तरीका से आपको मिक्स करना है, बहुत ही बढ़िया तरीका से इसको भूनना है। और इंडियन जो खाना बनता है ना, इसका मसाला आप ज़्यादातर अच्छा से नहीं भुनेगा ना, आपका ग्रेवी अच्छा नहीं पकेगा। और इसमें छोटा छोटा पीसेस में जो कैजू नट है इसको भी ऐड करके थोड़ा सा पका लेंगे। कैजू नट हम इधर कम से कम देखिए आप बड़ा चम्मच है उसमें एक चम्मच करीब पूरा फूल लिया हूँ। इसको पकाने के बाद आपको पाँच दस मिनट के लिए फ़ैन का नीचे रख देना है, जैसे ग्रेवी पूरा ठंडा होना चाहिए, उसका बाद ही आप पेश करें, ठीक है। अब थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। पानी इसलिए हम ऐड कर रहा हूँ, जो मसाला थोड़ा चिपक गया है वो भी थोड़ा वहाँ से कढ़ाई से छूट जाए और ग्रेवी जो अच्छा तरीका से पूरा मिक्स होके एक बढ़िया मसाला बने, ठीक है। ऐसे ही आप ये करी बनाएंगे ना, masala chicken का जो बना रहा हूँ रेसिपी, बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब देखिए जो मसाला बनकर रेडी है। अब हम आपको बना के दिखाऊंगा इसका ग्रेवी कैसा बनाना है। अब एक छोटा बॉल में आपको ऑयल लेना है, वो ऑयल में डालेंगे थोड़ा सा दालचीनी डालेंगे और थोड़ा सा आपका तेज़पत्ता डालेंगे और थोड़ा सा ग्रीन इलायची, बस इतना ही मसाला डालना है, ज़्यादा मसाला नहीं डालेंगे, ठीक है। ज़्यादा मसाला भी आपका सेहत के लिए अच्छा नहीं है, इसके लिए कहना बस जस्ट हल्का मसाला इसमें डालना है। अब इसमें क्या करेंगे ना, जैसे ही थोड़ा गरम मसाला इसमें पक जाए, अब इसमें देखिए ग्रेवी देखिए पेस्ट कर लिया हूँ, पेस्ट देखिए कितना बढ़िया हुआ है। और जब आप पेस्ट डालेंगे ना, थोड़ा सा ऑयल आपका बाहर आने का चांस रहेगा, आप थोड़ा सा दूर आ जाइए, इसको अच्छा तरीका से मिक्स कीजिए।
अब ग्रेवी को आपको लगातार कम से कम पाँच दस मिनट तो ज़्यादा आपको पकाना है इसको। और मिक्सी का जार में जो है पानी आपको डालना है, अच्छा से वॉश करके इसमें डाल देना है पानी, ठीक है। आप कम से कम इसको लगातार स्लो फ्लेम, ज़्यादा हाई फ्लेम मत कीजिए, क्योंकि कढ़ाई जो है मेरा स्टील का है, हाई करेंगे तो क्या ना चिपक जाएगा। इसके लिए आपका लो फ्लेम में, मीडियम फ्लेम में इसको अच्छा तरीका से भूनना है जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। और जब काजू नट डाला हुआ ना, ग्रेवी आपका ऊपर आएगा, इसके लिए आपको कवर लगा देना है। कुछ टाइम का बाद देखिए निकालिए, ऑयल देखिए सेपरेट हो चुका है। इंडियन खाना में ऑयल सेपरेट आ जाएगा ना, तब आप समझ जाएंगे ग्रेवी आपको पक चुका है। और ऊपर से डालेंगे थोड़ा कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी जो है इधर ना, ग्रेवी का पूरा टेस्ट पूरा एकदम चेंज कर देता है। इतना बढ़िया फ्लेवर आता ना, आप नान का साथ खाइए, चावल का साथ खाइए, एकदम ज़बरदस्त लगेगा। अब इसमें क्या करना है, chicken को पकाना है। अब इसमें टेंगड़ी जो है ऊपर से डाल देंगे और टेंगड़ी को अच्छा तरीका से भूनना है। भूनेंगे तो क्या होगा, मसाला जो है टेंगड़ी का अंदर बहुत ही बढ़िया तरीका से अंदर जाएगा और आपका खाएंगे जब अंदर में chicken पूरा सॉफ्ट रहेगा, जूसी रहेगा और आपका मसाला भी बढ़िया लगेगा खाने के लिए, ठीक है। अब इसको अच्छा तरीका से भूनेंगे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो, ठीक है। अब देखिए भुनने का बाद में कुछ इस तरह से देख रहा है, देखिए ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। करी का जो देखिए मसाला जो ग्रेवी है ना, उसका कलर भी देखिए पूरा चेंज हो चुका है। आप ये chicken curry आपका घर में सबको बना के खिलाएंगे ना, आपका गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट सब आपका तारीफ करेंगे और हमेशा बोलेंगे ये रेसिपी आप और एक बार बनाओ, ठीक है। आपका फ्रेंड का साथ भी आप शेयर कीजिए, आपका घर में कोई पार्टी हो, कोई मेहमान आए तो ये डिश आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अब इसमें क्या करना है ना, जो कैप्सिकम टॉस करके रखा था इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा होममेड गरम मसाला मेरा चैनल में है, आप जाके देख सकते हैं होममेड गरम मसाला कैसे बनाते हैं, उसका फ्लेवर ही कुछ अलग सा होता है, ठीक है। अब इसको क्या करना है, अच्छा तरीका से इसको मिक्स कर लेंगे। हम गरम मसाला का जो आई बटन में भी हम इसको दे देंगे, इसको आप जाके देख सकते हैं। ऊपर से क्या करेंगे ना, आपका धनिया पत्ता इसमें ऐड करेंगे। धनिया पत्ता वो भी देसी वाला होना चाहिए, ठीक है, हाइब्रिड वाला नहीं होना चाहिए। देसी का जो खुशबू है ना, कोई भी करी में आप डाल देना, उसका फ्लेवर जो है ना पूरा ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है। ये देखिए पूरा अच्छा तरीका से भून चुका है। आप पीसेस देख रहे और एक भी खुला नहीं chicken का जो लेग पीस पूरा साबुत वैसे ही है। अब इसमें क्या करेंगे ना, थोड़ा सा पानी आपको दो बोल कर डालना है। ज़्यादा पानी आप इसमें ऐड नहीं करें क्योंकि ग्रेवी जो थोड़ा थिक रहेगा। और इसको थोड़ा सा एक दो मिनट पका लेंगे। ज़रूर ये हैदराबादी चिकन जो है रेसिपी आप एक बार ट्राई कीजिए घर में। आशा करता हूँ आज का जो रेसिपी आपको पसंद आया होगा। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।